ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ जी, Canada immigration से न्यू अपडेट है प्रोसेसिंग टाइम्स के रिगार्डिंग। जो इस वीक अपडेट हुआ है वो मैं इस चैनल में आपके साथ शेयर करूंगी, जिसमें वर्क परमिट है, Study परमिट है, केयर गिवर की फ़ाइल है और विजिटर वीज़ा की फ़ाइल है। क्या प्रोसेसिंग टाइम है इस वीक का वो हम चेक करते हैं जो IRC ने अपडेट करा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम चेक करते हैं इसमें जाके ये विजिटर वीज़ा आउटसाइड Canada, और ये इंडिया से फाइल लगी है जी, आप इंडिया से फाइल लगी है तो ये 27 डेज है, तो आप ये देख सकते हैं 28 डी फरवरी का अपडेट है। उसके बाद हम देखते हैं इनसाइड Canada की 14 दिन। उसके बाद हम चेक करते हैं visitor extend record, visitor extend record में 73 डेज। उसके बाद हम चेक करते हैं सुपर वीज़ा इंडिया से फाइल लगी है 55 डेज। उसके बाद हम चेक करते हैं Study परमिट आउटसाइड Canada और 10 वीक्स हैं। Study permit inside Canada 6 weeks है। वर्क परमिट आउटसाइड इंडिया से फाइल लगी है 20 weeks. Seasonal agriculture worker 20 days. अब आगे हम चेक करते हैं फैमिली स्पॉन्सरशिप में स्पाउस कॉमन लॉ, तो ये जो है लिविंग इनसाइड रह रहे हैं, Canada में रह रहे हैं स्पाउस और लिविंग पार्टनर, तो उनकी अगर हम फाइल लगाते हैं तो कितना प्रोसेसिंग टाइम हो सकता है। तो क्यूबिक में हम चेक करते हैं ये 26 मंथ है, आउटसाइड क्यूबिक है 9 मंथ, और आउटसाइड अब ये है कि स्पाउस कॉमन लॉ और अपने पार्टनर आउटसाइड Canada में नहीं रह रहे हैं और क्यूबिक से फाइल लगानी है, क्यूबिक में बुलाना है। 34 मंथ क्यूबिक से बाहर है तो ये है 12 मंथ। अब हम इसमें चेक करते हैं इकोनॉमिकल, ये अपने फैमिली में चेक कर ले, फैमिली में ही डिपेंडेंट चाइल्ड India से फाइल लग रही है 11 month. Parents and grandparents in Quebec 50 month, outside Quebec 24 month. पे ये पेरेंट्स हैं और ये आउटसाइड क्यूबिक है 24 मंथ और इनसाइड क्यूबिक 50 महीने। तो अगर हम अडॉप्टेड एंड अनदर रिलेटिव देखेंगे, डाटा नहीं है। फैमिली में Antarctica immigration pilot program 38 month, immigration program 6 month, Canada experience class 5 month, care giver and home support worker की फाइल है। और ये है 12 महीने का हमने एक्सपीरियंस लगाया हुआ है। तो ये 12 महीने का आपने एक्सपीरियंस लगाया हुआ है। तो ये 30 अप्रैल 2023 से पहले अप्लाई लें, less than 35 month and verify application. और 30 अप्रैल 2023 के बाद लगा हुआ और less than 12 month experience, 35 month and varied by application. काफ़ी लोगों का मुझे फ़ोन आता है कि हम वहाँ जाके कनाडा का वीज़ा लग जाता है तो छः महीने का एक्सपीरियंस पूरा करके केयर गिवर की तो हम पीआर की फ़ाइल रख सकते हैं। हम पीआर की फ़ाइल जो है छः महीने का एक्सपीरियंस पूरा करके नहीं रख सकते, हमें बारह महीने का एक्सपीरियंस रखना पड़ेगा, ट्वेल्थ मंथ कंप्लीट करने पड़ेंगे, तब हम पीआर की अपनी फ़ाइल रख सकते हैं। अब इसमें ही हम चेक करते हैं होम सपोर्ट Worker, और ये 30 अप्रैल 2023 से पहले लगी हुई है, 24 मंथ तो 31 मंथ का है और लेस देन ये है 24, वो पहले लेस देन 24 मंथ और ये वो था आपने देखा तो थर्टी वन मंथ, अब ये 24 एंड मोर देन है तो 31 मंथ ही है। तो अगर हम 30 अप्रैल के बाद लगाई है हमने less than 12 month, 31 month and varied by application, तो 12 month and more than 31 month.
Province nominate program yes seven month. Self employed person federal 56 month. Quebec class business 59 month. Skilled worker federal 6 month. Skilled trade federal data नहीं है। Skilled worker Quebec 10 month. Startup visa 37 month. तो ये डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी का प्रोसेसिंग टाइम था जो चेंज होता है हर वीक। तो आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक ज़रूर करिए और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। और जो विजिटर वीज़ा है, अब काफ़ी लोग जो है ट्रेंडिंग में विजिटर वीज़ा आ रहा है, जिसमें काफ़ी कम एज वाले भी अब विजिटर वीज़ा लगा रहे हैं, जो 20 साल के हैं, इक्कीस बाईस के हैं, क्योंकि जब से ये Study परमिट के जो हैं रूल में चेंजेस हुए हैं तो काफ़ी बच्चे विजिटर वीज़ा को रुक कर गए हैं कि विजिटर वीज़ा लगा के Canada में अपना विजिटर वीज़ा हम कन्वर्ट करके वो वर्क परमिट ले सकें। तो ये ट्रेंडिंग में आजकल विजिटर वीज़ा चल रहा है और काफ़ी का विजिटर वीज़ा आ रहा है, पर आपका प्रोफाइल अच्छा होना चाहिए। अगर आपका प्रोफाइल अच्छा है तो आपका वीज़ा आएगा।